योगी की बिछाई गई बिसात में फंसकर रह जाएंगे विपक्षी। विपक्षी दलों के लिए आसान नहीं यूपी की लड़ाई। इन आंकड़ों को देखकर खुश हो रही है BJP.
नमस्कार, मैं अनुष्का सिंह। अगले साल लोकसभा चुनाव है और सबसे अधिक सीटों वाले राज्य UP में सबसे ज्यादा सीटें जीतने के लिए BJP और विपक्षी दलों ने तैयारी शुरू कर दी है। पटना में हाल ही में विपक्षी दलों की मीटिंग होती है और उसके केंद्र में भी UP है। हालांकि यहां उनकी राह आसान नहीं है। लोकसभा चुनाव 2024 की रणनीति बनाने में सभी दल जुटे हैं। इस रणनीति के केंद्र में UP है, जहां लोकसभा की सबसे अधिक सीटें हैं। सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, दोनों के केंद्र में उत्तर प्रदेश है। 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश से काफी कुछ तय होगा। इस प्रदेश में जो बाजी मारेगा 2024 की राह उसकी आसान होगी। पटना में विपक्षी दलों की बैठक होती है, जिसमें BJP को सत्ता से हटाने की रणनीति तैयार होती है। फिलहाल इस राज्य के अंक गणित पर गौर किया जाए तो यहाँ विपक्षी दलों की राह आसान नहीं है। 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में BJP को यहाँ से रिकॉर्ड सीटें मिली हैं। 2014 में 71 और 5 साल के बाद बासठ सीटें BJP को मिली है, वह भी तब जब बीएसपी और समाजवादी पार्टी मिलकर चुनाव लड़े। विपक्ष की बैठक पर बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने सवाल खड़े कर दिए। इसका मतलब यह है कि विपक्षी दलों की चुनौती इस राज्य में और अधिक होगी। UP जैसे राज्य में अब सपा और कांग्रेस के बीच ही गठबंधन की गुंजाइश है। इसको लेकर भी सवाल है। यदि गठबंधन होता भी है तो विपक्ष की राह यहां आसान नहीं होगी। ऐसा क्यों? इसके लिए वोट शेयर की इस गणित को समझना जरूरी है। पटना में जो विपक्षी दल शामिल है उसमें समाजवादी पार्टी को 2019 के लोकसभा चुनाव में 18% से थोड़े ज्यादा वोट मिले। ये तब था जब बीएसपी के साथ गठबंधन था। कांग्रेस अकेले लड़ी और उसे 6.36% वोट मिले। इस बैठक में जयंत चौधरी शामिल नहीं है। उनकी पार्टी आरएलडी का वोट शेयर 1.68% था। जनता दल यूनाइटेड को सिर्फ 0.01% वोट मिले। पिछले लोकसभा चुनाव में शिवपाल यादव अलग लड़े थे, तब उनकी पार्टी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को 0.3% वोट मिले। बसपा को 2019 के चुनाव में 19.42% वोट मिले। इस बार चुनाव में बीएसपी अलग राह पर है। यदि बीएसपी के वोट शेयर को हटा दिया जाए तो इन सभी दलों को मिलाकर वोट शेयर 26.46 है, जो BJP गठबंधन को मिले इक्यावन दशमलव एक आठ फीसदी वोटों का करीब आधा है। ये कहानी है 2019 की। यदि बात की जाए 2014 के चुनाव की तो एसपी, बीएसपी और आरएलडी ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था और उनका संयुक्त वोट शेयर बयालीस दशमलव नौ आठ प्रतिशत था।
अकेले बीजेपी को यूपी में बयालीस दशमलव छह तीन प्रतिशत वोट मिले। ये तो रही बात वोट शेयर की, लेकिन इसके साथ ही केंद्र और राज्य सरकार की ऐसी योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसका सीधा लाभ लाभार्थियों को मिल रहा है। बीजेपी अपनी सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं जैसे फ्री राशन, फ्री आवास, शौचालय, पांच लाख तक हेल्थ बीमा, एलपीजी कनेक्शन, स्मार्टफोन वितरण से इस वर्ग से लाभार्थियों से समर्थन की उम्मीद कर रही है। यूपी में ऐसे ही विभिन्न योजनाओं के लगभग 11 करोड़ लाभार्थी हैं। इनमें बड़ी संख्या में मुस्लिम, जाटव, दलित और यादव हैं। हालांकि इससे पार्टी को बहुत ज्यादा समर्थन की उम्मीद नहीं है। बीजेपी की ओर से अनुमान लगाया गया है कि सभी लाभार्थियों में से कम से कम एक करोड़ 2024 में भाजपा को वोट देंगे। यदि पसमांदा मुसलमान पार्टी का समर्थन करते हैं तो ये संख्या बढ़ सकती है। इस योजनाओं से उन्हें लाभ हुआ है और बीजेपी के निकाय चुनाव में भी पसमांदा समुदाय के कई लोगों को टिकट दिया था। अपना दल और निषाद पार्टी के साथ यूपी में बीजेपी का गठबंधन है। बीजेपी को गठबंधन से गैर यादव अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के बीच अपना समर्थन मौजूद होने की उम्मीद है।